आज मैं आपसे एगलेस होममेड apple pie की recipe शेयर कर रही हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही यमी लगती है। तो एक मिक्सिंग बॉल में हमें लेना है 250 ग्राम मैदा, आधा कप पिसी हुई चीनी डालनी है, आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे और 100 ग्राम हमें फ्रोजन बटर डालना है और सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें हमें ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एकदम सख्त सा डो लगाकर तैयार कर लेना है। इस तरह का एकदम टाइट डो होना चाहिए। डो को हमें क्लिंग पेपर से रैप करके फ्रिज में रख देंगे आधे घंटे के लिए। अब यहाँ मैंने तीन ग्रीन एप्पल लिए हैं। इसकी जगह पे आप रेड एप्पल भी ले सकते हैं। इसको हमें छीलकर छोटे छोटे टुकड़ों में इस तरह से काट लेना है। गैस की फ्लेम पर पैन गर्म होने को रखेंगे। इसमें हम थोड़ा सा बटर डालेंगे। ये एप्पल डालकर एक मिनट तक सौटे कर लेंगे। अब इसमें एक छोटी चम्मच हम सिनेमन पाउडर यानी कि दालचीनी पाउडर डालेंगे। दो बड़े चम्मच हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी को घुलने तक और एप्पल्स को सॉफ्ट होने तक हम तीन चार मिनट इसे पका लेंगे। लास्ट में हम इसमें एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये apple pie जब हम बेक करें तो ये बहुत ज़्यादा लिक्विड ही ना रहे। गैस की फ्लेम को बंद करने के बाद हम इसमें नींबू का रस डाल देंगे आधा और बस इसको ठंडा होने के लिए रख, जो हमने डो तैयार किया है उसे हम एक बड़ी सी लोई बनाकर इस तरह से रोल कर लेंगे और इतनी हमें इसकी मोटाई रखनी है। और आप जिस भी मोल्ड में इसे बेक करने वाले हैं उसमें इस तरह से डालकर सेट कर दीजिए और इसको फोक से प्रिक कर देंगे ताकि ये फूले ना बेक कर। अब इसे हमें 10 मिनट के लिए ओवन में 180 डिग्री पर बेक होने को रख देना है। इसे हम दो पार्ट में आज बेक करके रेडी करेंगे। बेक होने के बाद हमें apple pie का ये स्टफिंग डाल देना है। इसके ऊपर से हम फिर से रोल करके इस तरह से डो को रख देंगे। अच्छे से इसे कवर कर दे। इसके ऊपर थोड़ा सा मिल्क वॉश लगा देंगे और थोड़ा सा कैस्टर शुगर डाल दीजिए और ओवन में हम इसको 180 डिग्री सेल्सियस पे 30 मिनट के लिए बेक कर लेंगे। तो बस लीजिए, बेक होने के बाद हमारा ये डिलीशियस यमी apple pie बनके तैयार है। इसको कट करके इंजॉय कीजिए, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी।